अस्सलामुअलैकुम everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. आज के लेक्चर में हम NTS GAT General का एक पेपर डिस्कस करेंगे जो 11th July 2021 को हुआ है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जनरल की आपके पास चार कैटेगरीज होती हैं, A, B, C and D. हम चारों पेपर से रैंडम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो ये आपके पास Analytical Reasoning का एक केस है जो कि पास पेपर की वीडियो से रिपीट हुआ है। इसका सोल्यूशन लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप इसको चेक कर सकते हैं। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर वन है। If n is a positive even integer greater than unity then the next even integer will be. ये आपके पास चार ऑप्शंस हैं, n plus one, option B है n plus one divided by two, option C है थ्री एन और ऑप्शन डी है एन स्क्वेयर। वो आपसे ये कह रहा है कि n एक पॉजिटिव इवन इंटीजर होना चाहिए जो कि ग्रेटर देन यूनिटी हो। यूनिटी कहते हैं वन को, यानी कि ऐसा इवन इंटीजर है जो वन से बड़ा है और वो पॉजिटिव है, तो आप कह सकते हैं कि जो n की वैल्यू है वो आपके पास टू होगी। अब वो अब वो कह रहा है कि जो टू से नेक्स्ट इवन इंटीजर है वो आप कैसे फाइंड करेंगे। इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें आप n की वैल्यू पुट करें तो नेक्स्ट इवन इंटीजर जनरेट हो जाए। तो आप देखिए n की वैल्यू हमने टू निकाल ली। अब आप ऑप्शन अल्फा में n की जगह पर टू पुट करें तो टू प्लस वन या वन ये आपके पास थ्री होता है, तो ये हमारा आंसर नहीं है, three is not next even integer. फिर आप ऑप्शन बी में n की जगह पर टू पुट करें तो इसका आंसर आता है थ्री बाई टू, ये तो एक इंटीजर ही नहीं है, तो ये हमारा आंसर नहीं है। फिर आप ऑप्शन सी में n की जगह पर टू पुट करें, थ्री इंटू टू सिक्स, तो ये नेक्स्ट इवन इंटीजर नहीं है, ये उससे भी नेक्स्ट इवन इंटीजर हो सकता। ऑप्शन डेल्टा में n की जगह पर टू पुट करें तो टू का स्क्वायर आपके पास फोर होता है और टू से जो नेक्स्ट इवन इंटीजर है वो फोर है, तो आप ऑप्शन डेल्टा को टिक कर देंगे। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर टू है। For how many integers values of x will the value of expression three x plus five be an integer greater than one and less than three hundred. वो कह रहा है आपके पास एक एक्सप्रेशन दी गई है थ्री एक्स प्लस फाइव, इसमें x की कितनी x की कितनी ऐसी इंटीजर वैल्यूज हम पुट कर सकते हैं कि इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करने के बाद जो आंसर आए वो वन से ग्रेटर होना चाहिए और थ्री हंड्रेड से स्मॉलर होना चाहिए। तो इसको अगर हम इनइक्वालिटी फॉर्म में लिखना चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं one is less than three x plus five is less than three hundred.
Which means x की हमने वैल्यू यहाँ से फाइंड करनी है कि x की कितनी इंटीजर वैल्यूज़ हैं जो इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करती हैं। तो इसको हम दो हिस्सों में सॉल्व करेंगे। पहला हिस्सा होगा one is less than three x plus five. इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, x के लिए इसको रीअरेंज कर लें। तो आप देखिए जो राइट साइड पे फाइव है उसको लेफ्ट पे लेके आएंगे, one less than three x, one minus five minus four होता है, minus four is less than three x, three इधर आकर डिवाइड हो जाएगा तो minus four by three is less than x, या फिर इसको आप कह सकते हैं minus one point three three is less than x. ये हमने एक पार्ट सॉल्व कर लिया है। अब दूसरा पार्ट इसका क्या होगा, three x plus five is less than three, जो कि तो इसके लिए अब एक्स को रीअरेंज करते हैं तो लेफ्ट साइड पे जो फाइव है उसको राइट पे लेके जाएंगे तो थ्री हंड्रेड माइनस फाइव वो टू नाइन्टी फाइव होता है। लेफ्ट साइड पे जो थ्री है वो उधर जाकर डिवाइड कर देंगे तो two ninety five divided by three, तो x is less than ninety eight point three three ये आ जाएगा। अब हमने ये बताना है कि x की वैल्यूज़ इंटीजर होनी चाहिए। अब हमने ये बताना है कि x की वैल्यूज़ इंटीजर होनी चाहिए। तो x की वैल्यू माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री से लेकर नाइन्टी एट पॉइंट थ्री थ्री तक कितने इंटीजर्स आते हैं वो नीचे शो किए गए हैं कि x की वैल्यू माइनस वन हो सकती है, ज़ीरो हो सकती है, one two three up to ninety eight तक हो सकती है। तो ये वो हंड्रेड इंटीजर्स हैं जो वेरीफाई करते हैं। तो आप कहेंगे कि हंड्रेड इंटीजर्स ऐसे हैं कि इस एक्सप्रेशन यानी कि थ्री एक्स प्लस फाइव में पुट करें तो आपका आंसर वन से ग्रेटर आएगा और थ्री हंड्रेड से लेस आएगा, तो आपका आंसर वन हंड्रेड होगा। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर थ्री है, convert thirteen point five percent into fraction form. हमने इसको फ्रैक्शन फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, ये भी पास पेपर से रिपीट हुआ है। तो आप इसको कैसे लिखेंगे, थर्टीन पॉइंट फाइव आगे परसेंट का साइन है तो वो आप डिवाइडेड बाय हंड्रेड करते हैं, परसेंट जब भी फिनिश करेंगे डिवाइडेड बाय हंड्रेड लगाएंगे। अब आप थर्टीन पॉइंट फाइव का डेसिमल, अब आप थर्टीन पॉइंट फाइव का डेसिमल ख़त्म करें तो वो डेसिमल जब ख़त्म करेंगे तो ऊपर वन थर्टी फाइव आ जाएगा और नीचे टेन आ जाएगा, क्योंकि डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो नीचे टेन आएगा। अब नीचे दोनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर दें, वन थर्टी फाइव डिवाइडेड बाय टेन और हंड्रेड को मल्टीप्लाई करें तो वन थाउजेंड बन जाएगा। अब आप फाइव के साथ दोनों वैल्यूज़ को वन थर्टी फाइव होता है, फाइव टू हंड्रेड आर वन थाउजेंड, तो ट्वेंटी सेवन बाई टू हंड्रेड ये आपके पास आंसर आ जाएगा। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर है, if twelve books cost two sixty four rupees how many, how much nine books will cost. वो कह रहा है अगर बारह किताबों की कीमत दो सौ चौंसठ रुपये हो तो हमें बताइए नौ किताबों की कितनी कीमत होगी। तो यहाँ पर आप बुक्स और कॉस्ट का रिलेशन लगा सकते हैं। तो इनिशियल बुक्स आपके पास ट्वेल्व हैं तो वो हमने लिख दी, और इनिशियल कॉस्ट टू सिक्सटी फोर है तो उसकी जगह पर हमने टू सिक्सटी फोर लिख दिया। फाइनल बुक्स आपके पास नाइन है तो उसकी जगह पर हमने नाइन लिख दिया, और जो कॉस्ट है वो हमने फाइंड करनी है तो उसकी जगह पर हम एक्स लिख देंगे।
अब हमने ये डिटरमिन करना है कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। देखें जितनी ज़्यादा बुक्स आप पर जितनी कम बुक्स परचेज करेंगे उतने कम पैसे लगेंगे, तो ये दोनों क्वांटिटीज आपस में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के लिए क्या ट्रिक है आपके पास, आप क्रॉस में वैल्यूज को मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि x आपके पास मल्टीप्लाई, 9 आपके पास मल्टीप्लाई होगा 264 के साथ, तो आप लिखेंगे x is equal to 9 multiply by 264 और जो वैल्यू बच जाएगी वो 12 है, वो आप 264 और जो वैल्यू बच जाएगी वो 12 है, वो आपके पास डिनोमिनेटर में आ जाएगी। अब आप कैंसिल, अ, कैंसिलेशन करें, 12 वन ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व ट्वेंटी टू ज़ार टू सिक्सटी फोर होता है। अब आप 22 को 9 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो 198 आपके पास आंसर आ जाएगा, यानी कि 9 बुक्स की जो कॉस्ट है वो 198 रुपीज़ है। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 5 है, सिंप्लीफाई करना है, 6 plus six minus six multiply by six divided by six. ऐसे क्वेश्चंस के लिए एक ट्रिक है, वो आप गौर से सुनिएगा। सबसे पहले ये होना चाहिए कि जो नंबर्स दिए गए हैं वो सारे के सारे एक जैसे होने चाहिए, यानी कि नंबर और आप देख सकते हैं 6 नंबर ही चल रहा है। और दूसरा ये है कि जो सीक्वेंस है ऑपरेशंस का वो इस ऑर्डर में होना चाहिए, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। ये दोनों बातें जब भी फॉलो होंगी तो आंसर वही सेम डिजिट ही आएगा जो क्वेश्चन में दिया गया है। पहली कंडीशन ये है कि सेम, पहली कंडीशन ये है कि सेम डिजिट होना चाहिए, दूसरी कंडीशन ये है कि सीक्वेंस ये होना चाहिए एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। तो आपके पास इसका आंसर 6 ही आएगा, तो आप कहेंगे 6 will be our answer. आप अगर इसको वेरीफाई करना चाहें तो इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 6 है, 100 स्क्वायर माइनस 99 स्क्वायर। ये क्वेश्चन भी पास पेपर से रिपीट हुआ है। तो आप इसको ट्रिक सोल्यूशन के साथ कैसे कर सकते हैं? आपको पता है कि A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, A plus B into A minus B. तो यहाँ पर ए की जगह पे आप 100 अज्यूम करें, बी की जगह पर आप 99 अज्यूम करें, तो 99 इंटू 100 माइनस 99, तो 100 प्लस 99 199 होता है, और 100 माइनस 99 ये 1 होता है। तो 199 को 1 के साथ आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो 199 आपके पास आंसर आ जाएगा। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 7 है, if x is equal to 4, y is equal to minus two, find x minus y whole square. तो आप इस एक्सप्रेशन में जहां पर x है उसकी जगह पर वो वैल्यू पुट कर दें, y की जगह पर उसकी वैल्यू पुट करके सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो देखिए हमने सबसे पहले x की जगह पर 4 रखा और y की जगह पर माइनस टू रखा। अब एक्सप्रेशन में जो माइनस साइन है की जगह पर माइनस टू रखा। अब एक्सप्रेशन में जो माइनस साइन है वो एज इट इज रहेगा। तो अब आप माइनस और माइनस मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये 4 प्लस टू आ जाएगा। 4 प्लस टू आपके पास 6 होता है और 6 का स्क्वायर आपके पास 36 होता है। तो इस एक्सप्रेशन का आंसर आपके पास 30।
ये आपके पास क्वेश्चन नंबर एट है, what is 75% percent of 200। तो इसको आप इक्वेशन में कन्वर्ट करें, व्हाट की जगह पर x आ जाएगा, इज की जगह इक्वल टू 75 की जगह पे 75 परसेंट की जगह पे डिवाइडेड बाय 100, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई और 200 की जगह पे 200 आ जाएगा। अब 100 की टू जीरोज और 200 की टू जीरोज आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगी, तो बाकी बचेगा 75 मल्टी 75 मल्टीप्लाई बाय 2, तो 75 टू ज़ार 150 होता है, तो आपके पास x का आंसर 150 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, if two p plus five is equal to twenty then find two p minus five. तो सबसे पहले जो एक्सप्रेशन दी गई है उसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो आप देखिए लिखा हुआ है two p plus five is equal to twenty, left side पे जो फाइव है उसको राइट पे लेके जाएंगे तो वो माइनस हो जाएगा, तो ट्वेंटी माइनस फाइव। अब ट्वेंटी माइनस फाइव आपके पास फिफ्टीन होता है, तो two p is equal to fifteen आ जाएगा, इज इक्वल टू फिफ्टीन आ जाएगा। हमें अब फाइंड करनी है टू पी माइनस फाइव की वैल्यू, तो आप इक्वेशन के दोनों साइड से फाइव सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो subtracting five from both sides, तो two p minus five is equal to fifteen minus five, दोनों साइड से फाइव फाइव माइनस कर देंगे। ये फाइव क्यों माइनस कर रहे हैं? Because we have to find the value of, we have to find the value of two p minus five. अब two p minus five as it is रहेगा, राइट साइड पे फिफ्टीन माइनस फाइव टेन आपके पास आंसर आ जाएगा, तो आप कहेंगे टू पी माइनस फाइव का आंसर आपके पास टेन आता है। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन है, zero point four five can be written in fraction form as. तो 0.45 का सबसे पहले आप डेसिमल खत्म करेंगे तो ये 45 डिवाइडेड बाय 100 आएगा। डिवाइडेड बाय 100 क्यों आया? क्योंकि डेसिमल के बाद जितनी जीरोज होती हैं और डेसिमल के बाद जितने डिजिट्स होते हैं उतनी आप डिनोमिनेटर में जीरोज लगा दें। डिनोमिनेटर में वन के बाद टू जीरोज लगा दें तो 45 डिवाइडेड बाय 100। इसको अब आप सिंप्लीफाई कर लेंगे, फाइव नाइन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी इसका आंसर आ जाएगा। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सिंप्लीफाई करना है zero point zero one multiply by zero point zero one, इनको आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो आप सबसे पहले इसका डेसिमल खत्म कर दें, कैसे करेंगे? पहली वैल्यू को आप लिख सकते हैं वन डिवाइडेड बाय वन हंड्रेड, क्योंकि डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं तो हम डिनोमिनेटर में, इसके बाद दूसरी वैल्यू आपके पास है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, उसका भी सेम वन, वन बाई हंड्रेड आ जाएगा। अब आप न्यूमिनेटर को न्यूमिनेटर से मल्टीप्लाई कर दें और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर दें, तो आप लिखेंगे one multiply by one divided by hundred multiply by hundred, तो ये बनेगा वन डिवाइडेड बाय टेन थाउजेंड। अब वन डिवाइडेड बाय टेन थाउजेंड को आप सिंप्लीफाई कर लेंगे तो zero zero point zero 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 one आपके पास आंसर आ जाएगा। ये आपके पास question number twelve, which number is both square and cube, और नीचे आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं एट, नाइन, ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी फोर। अब आपको पता है कि सिक्सटी फोर जो है वो आपके पास एट का स्क्वायर होता है और सिक्सटी फोर जो है वो फोर का क्यूब भी होता है। तो सिक्सटी फोर वो नंबर है जो स्क्वायर भी है और क्यूब भी है, तो आप ऑप्शन डेल्टा को टिक कर, तो स्क्वायर भी है और क्यूब भी है तो आप ऑप्शन डेल्टा को टिक कर देंगे देंगे।
ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 13 है, 1.5% ऑफ 100 इज़ व्हाट। तो आपके पास सबसे पहले 1.5% का आप परसेंट खत्म करेंगे तो आप लिखेंगे 1.5 डिवाइडेड बाय 100। परसेंट जब खत्म करते हैं तो डिवाइडेड बाय 100 आ जाएगा और 100 की जगह पे 100 आ जाएगा, इज इक्वल टू एक्स। अब आप एक्स के लिए इसको सिंप्लीफाई कर लें, 100 के साथ 100 कैंसिल हो जाएगा तो बाकी बचेगा 1.5। अब 1.5 को आप लिख सकते हैं 15 बाई 10, इसको आप सिंप्लीफाई कर लें, 5 टू ज़ार टेन और 5 थ्री ज़ार फिफ्टीन होता है। तो आप कहेंगे जो एक्स का आंसर है वो आपके पास थ्री बाई बाई टू आ जाएगा। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 14 है, what is the additive inverse of minus five. इसका सोल्यूशन ये है कि किसी भी नंबर का आपने एडिटिव इनवर्स अगर निकालना हो तो उसका साइन चेंज कर दें। अगर वो पॉजिटिव है तो उसको नेगेटिव कर दें, अगर वो नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव कर देंगे। तो आपके पास माइनस फाइव का जो एडिटिव इनवर्स है वो आपके पास प्लस फाइव आ जाएगा, या फिर आप इसको फाइव प्लस फाइव आ जाएगा, या फिर आप इसको 5 भी कह सकते हैं। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 15 है, सिंप्लीफाई करना है x plus two into x plus three. आपने इनको मल्टीप्लाई करके बताना है क्या आंसर आता है। तो सबसे पहले x को x के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, फिर आप 2 को x के साथ करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा। अब 3 के साथ मल्टीप्लाई करें, three into x three x plus three two ज़ार सिक्स होता है। अब टू एक्स और थ्री एक्स को आपस में एक्स बन जाएगा, तो आप कहेंगे x square plus five x plus six, ये आपके पास आंसर आ जाएगा। जो स्टूडेंट्स GAT, NAT और HAT की प्रिपरेशन के लिए हमारा one to one online course join करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवाई जाएगी। Thank you so much for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.